नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी Biology मेंटर दिशा पामेचा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं Blood And It's Components का दूसरा भाग। पिछली कक्षा में हमने क्या पढ़ा था? हमने ब्लड के बारे में पढ़ा था, प्लाज्मा के बारे में पढ़ा था और रेड ब्लड सेल्स के बारे में पढ़ा था, आरबीसीज के बारे में पढ़ा था, एरिथ्रोसाइट्स, ठीक है। उसके बारे में हमने क्या क्या पढ़ा था? आरबीसी का स्ट्रक्चर पढ़ा था, हीमोग्लोबिन के बारे में पढ़ा था, वो ऑक्सीजन कैसे कैरी करता है ये पढ़ा था। साथ ही में हमने कुछ टेस्ट्स भी पढ़े थे जैसे कि हिमेटोक्रिट वैल्यू, साथ ही में इरेथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट भी जाना था, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं ल्यूकोसाइट्स की। ल्यूकोसाइट्स क्या थे? ल्यूकोसाइट्स हमारे ब्लड के फॉर्म्ड एलिमेंट्स का दूसरा भाग था, राइट। हमने क्या किया था, हमने क्या पढ़े थे कि जो होल ब्लड है, होल ब्लड, ठीक है, होल ब्लड जो है हमारा, होल मतलब पूरा कंप्लीट ब्लड ले रहे हैं हम इसमें, इसमें हम इसका क्या ले रहे हैं, फ्लूइड पार्ट, प्लाज्मा भी काउंट कर रहे हैं। क्या काउंट कर रहे हैं? प्लाज्मा भी काउंट कर रहे हैं। साथ ही में उसके और साथ क्या होते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी होते हैं। क्या होते हैं? फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी होते हैं, जिनको और हम क्या बोल सकते हैं, ब्लड सेल्स भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? ब्लड सेल्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। इन ब्लड सेल्स का या ब्लड कॉर्प्यूसेल्स के तीन टाइप्स होते हैं। क्या होते हैं तीन टाइप्स? क्या तीन टाइप्स होते हैं? जिनमें से एक हमने तो कल ही पढ़ लिया था, पिछली कक्षा में पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था आरबीसी के बारे में? तो पिंक कलर से हम यहाँ लिख देते हैं आरबीसी, या फिर हम एक काम करते हैं सारों को हम लिख देते हैं व्हाइट कलर से। हमने पढ़े हैं RBCs, that is red blood cells, right. फिर हमने पढ़े थे डब्ल्यूबीसीज। क्या पढ़े थे? डब्ल्यूबीसीज के बारे में जाना था कि डब्ल्यूबीसीज होते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स। फिर हमने एक और चीज पढ़ी थी, that is platelets, ठीक है। आज हम इन प्लेटलेट्स और डब्ल्यूबीसीज के बारे में डिटेल में जानेंगे, राइट। अब प्लेटलेट्स को और क्या बोला जाता है? प्लेटलेट्स को बोला जाता है थ्रोम्बोसाइट्स। क्या बोला जाता है? थ्रोम्बोसाइट्स बोला जाता है। डब्ल्यूबीसी की अगर हम बात करते हैं तो डब्ल्यूबीसीज या leukocytes are further divided into two categories. एक ऐसे सेल्स जिनमें ग्रैन्यूल्स होते हैं उनको हम बोलते हैं ग्रैन्यूलोसाइट्स, और एक होते हैं जिनमें ग्रैन्यूल्स नहीं होते हैं उनको बोला जाता है ए ग्रैन्यूलोसाइट्स। क्या बोला जाता है? ए ग्रैन्यूलोसाइट्स। और जिनमें ग्रैन्यूल्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं? ग्रैन्यूलोसाइट्स।
इतनी बात जानी थी हमने, इतनी बात जानी थी कि नहीं जानी थी, याद आ रहा है? ए ग्रैन्युलोसाइट्स में हमारे पास दो तरीके के और फर्दर डिविजन्स थे। क्या थे ये दो फर्दर डिविजन्स? एक थे मोनोसाइट्स। क्या थे? एक हमारे पास मोनोसाइट्स हैं, अलग कलर से लिख लेते हैं। एक थे हमारे पास में मोनोसाइट्स जो कि कैसे होते हैं, फैगोसाइटिक इन नेचर होते हैं, और सेल्स में जब ये घुसते हैं तो ये कैसा एक्शन करते हैं, मैक्रोफेजेस जैसा, ठीक है। और दूसरे कौन से होते हैं, दूसरे होते हैं लिम्फोसाइट्स। कौन से होते हैं, लिम्फोसाइट्स होते हैं, ठीक है। लिम्फोसाइट्स फिर कितने तरीके होते हैं, लिम्फोसाइट्स फिर दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं बी लिम्फोसाइट्स जिनको बी सेल्स बना के जाते हैं, और एक होते हैं टी लिम्फोसाइट्स जिनको टी सेल्स बना के जाते हैं, ठीक है, राइट। इतनी बात समझ आ गई, ठीक है। अब क्या है, अगर हम ग्रैन्युलोसाइट्स की बात करें, ये तो ए ग्रैन्युलोसाइट्स है जिनमें ग्रैन्यूल्स नहीं होते साइटोप्लाज्म में। ग्रैन्युलोसाइट्स तीन तरीके के होते हैं जिनमें ग्रैन्यूल्स होते हैं साइटोप्लाज्म पे। एक होता है न्यूट्रोफिल्स, कौन से होते हैं, एक होते हैं न्यूट्रोफिल्स, फिर होते हैं बेसोफिल्स। कौन से होते हैं, बेसोफिल्स होते हैं जो कि मास्ट सेल की तरह एक्शन करते हैं, और एक होते हैं इओसिनोफिल्स जो कि एलर्जिक रिस्पॉन्सेज में, एलर्जिक रिएक्शन में मददगार होते हैं या काम आते हैं। इतनी बात समझ आ गई, ठीक है। अब अगर हम इनकी परसेंटेजेस की बात करें, इनकी अगर हम परसेंटेजेस की बात करते हैं तो प्लाज्मा को हमने क्या कहा था, प्लाज्मा हमारे ब्लड का 55% है। क्या है, प्लाज्मा हमारे ब्लड का 55% है, और फॉर्म्ड एलिमेंट्स हमारे ब्लड में 45% हिस्सेदारी रखते हैं। क्या रखते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स 45% हिस्सेदारी रखते हैं, जिसमें से जो आरबीसी होते हैं, इनके लिए कलर चेंज कर देते हैं, चलो कोई और कलर निकालते हैं। जो आरबीसी होते हैं वो 44% होते हैं। क्या होते हैं, आरबीसी 44% होते हैं, और बाकी जो 1% होता है वो डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स मिलजुल कर 1% बना लेते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, जो डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होते हैं वो मिलजुल कर कितना बना लेते हैं, 1% बना लेते हैं। बाकी जो डब्ल्यूबीसी के बारे में हम पढ़ेंगे वो हम एक बार और नई स्लाइड पे देख लेते हैं उनके परसेंटेजेस, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम किसकी बात करने वाले हैं, हमारे डब्ल्यूबीसीज की, मतलब हमारे वाइट ब्लड सेल्स की बात करने वाले हैं आज हम, ठीक है। वाइट ब्लड सेल्स की जब हम बात करते हैं तो ये white blood cells less than 1% रहता है, व्हाइट ब्लड सेल्स का अमाउंट कितना रहता है? लेस देन वन परसेंट रहता है, ठीक है। व्हाइट ब्लड सेल्स को और क्या बोलते हैं हम? ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ल्यूकोसाइट्स भी बोलते हैं, ठीक है। अब इनको क्यों व्हाइट ब्लड सेल्स बोला है? क्योंकि ये कैसे होते हैं? कलरलेस होते हैं। कैसे होते हैं? कलरलेस होते हैं, ठीक है। इनमें कोई पिगमेंट नहीं होता, नो पिगमेंट इज प्रेजेंट। क्या नहीं होता? No pigment is present. And this is the army of our body, army of our body, हमारी बॉडी की क्या है? ये आर्मी है, ठीक है। अब ये जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये फिर से दो तरीके के होते हैं, या ल्यूकोसाइट, सॉरी, जो ल्यूकोसाइट्स होते हैं, डब्ल्यू बी सीज होते हैं, ये दो तरीके के होते हैं। हमने क्या क्या तरी इनके टाइप्स पढ़े थे? ए ग्रैन्युलोसाइट्स क्या पढ़े थे? ए ग्रैन्युलोसाइट्स अभी पीछे वाले फ्लो चार्ट में देखे थे। जितनी बार ये बनाओगे ना उतनी बार आपको अच्छे से याद होएगा ये, ठीक है। और क्या होएगा? ग्रैन्युलोसाइट्स, क्योंकि क्या है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या है? आपको पता होना चाहिए कि आपके ब्लड में क्या क्या सेल्स हैं। जो ग्रैन्युलोसाइट, ए ग्रैन्युलोसाइट्स हैं वो दो तरह के हैं, मोनोसाइट्स, राइट, क्या है मोनोसाइट्स और क्या है लिम्फोसाइट्स, ठीक है। अभी हम आपको इनकी परसेंटेजेस भी याद कराएंगे और ऐसे याद कराएंगे कि आप कभी भूलोगे नहीं। ग्रैन्युलोसाइट्स तीन तरीके होते हैं। न्यूट्रोफिल्स क्या होते हैं? न्यूट्रोफिल्स होते हैं, ये भी फैगोसिटिक इन नेचर होते हैं, राइट। न्यूट्रोफिल्स को ऐसे अंडरलाइन करा है कि भाई काट ही दिया है उसको तो, ठीक है। सो ऐसे नहीं करना, यहाँ लिखेंगे हम क्लियरली न्यूट्रोफिल्स ताकि आपको समझ आए अच्छे से, न्यूट्रोफिल्स। फिर है हमारे पास बेसोफिल्स और दूसरे हैं हमारे पास इओसिनोफिल्स, ठीक है, राइट। इतनी बातें समझ आ गई, ठीक है। तो अब क्या है, एक आपको मैं शॉर्ट फॉर्म याद कराती हूँ। क्या है short form? N L M E B. ये याद करोगे, ये कैसे याद करोगे? एन फॉर न्यूट्रोफिल्स, ठीक है, L for lymphocytes, M for monocytes, E for eosinophils and B for basophils, ठीक है। अब जो ये एन है ये ऐसे ऐसे घट रहे हैं ये, ठीक है। ऊपर वाला जो है उसका परसेंटेज सबसे हाई होगा, दैट इज सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंट। क्या है मतलब न्यूट्रोफिल्स का जो परसेंटेज है वो है सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंटेज, ठीक है। उसके बाद कौन है हमारे लिम्फोसाइट्स, जिनका परसेंटेज है twenty two twenty five percentage. Lymphocytes का परसेंटेज क्या है? ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंटेज, ठीक है।
मोनोसाइट्स का कितना है? Two to ten percent. Monocytes कितने परसेंट हैं, कितने प्रतिशत है? दो से दस परसेंट प्रतिशत है, ठीक है। इओसिनोफिल्स है दो से तीन प्रतिशत। इओसिनोफिल्स कितने हैं? दो से तीन प्रतिशत इओसिनोफिल्स हैं। और जो बेसोफिल्स है वो बहुत ही कम है, that is zero point five to one percent. कितना है बेसोफिल्स? Zero point five to one percent. इतनी बात समझ आ गई, ठीक है। ये फ्लो चार्ट फटाफट से अपनी कॉपी में निकाल लो, राइट, छाप लो चुपचाप से और इसको अपने दिमाग में भी चिपका लो। ये इमेज आपको एज इट इज याद रहनी चाहिए, ये वाला फ्लो चार्ट भी और ये वाला फ्लो चार्ट भी। क्या होगा इससे आपके काफ़ी सारे एमसीक्यूज निकल जाएंगे। इससे क्या होगा, आपके काफ़ी सारे एमसीक्यूज निकल जाएंगे, राइट। इसलिए ये इमेजेस एज इट इज अपने दिमाग में छाप लो, ठीक है। और ये जो मैंने आपको बताया है ये याद रखना है, L N N L M E B, ठीक है। इससे आपको ये बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे इनके परसेंटेजेस, ठीक है। आगे बढ़े, चलो। सो ल्यूकोसाइट्स क्या होते हैं? ल्यूकोसाइट्स को वाइट ब्लड कॉर्प्यूसेल्स भी बोलते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनमें क्या नहीं होता, इनमें हीमोग्लोबिन नहीं होता है, इसलिए ये क्या होते हैं, कलरलेस होते हैं। क्यों बोला है इनको ल्यूको? क्योंकि बिकॉज दे आर कलरलेस. कैसे होते हैं? कलरलेस होते हैं। नंबर में जो ल्यूकोसाइट्स होते हैं, the number of leukocytes per microlitre is called the total leukocyte count. आप जब ब्लड टेस्ट कराने जाते हो, जब आप ब्लड टेस्ट कराने जाते हो तो आपके पास क्या होता है, टी एल सी निकाला जाता है, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट। अगर ये आपका ज़्यादा आता है, अगर ये आपका ज़्यादा आता है मतलब आपके शरीर में क्या है, आर्मी बढ़ी हुई है। आपके शरीर में जो आपकी बॉडी की आर्मी है, सेना है, सोल्जर्स हैं, सैनिक हैं, वो बढ़े हुए हैं। सेना और सोल्जर्स कब बढ़ते हैं? जब क्या होता है, कोई अटैक होता है, कोई दुश्मन बाहर से आपके अंदर घुसता है, मतलब क्या है, आपको इन्फेक्शन है किसी तरह का, का क्या है, इन्फेक्शन है। सो, क्या है, जो भी नंबर ऑफ ल्यूकोसाइट्स आता है उसको हम क्या बोलते हैं, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट बोलते हैं। टोटल ल्यूकोसाइट काउंट हो सकता है आपका पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार पर M M cube of blood in humans. इतनी बात समझ आ गई। Thus they are less in number than the RBCs. RBC से तो ऑफ कोर्स कम है। आरबीसी हमने कितने पढ़े थे? आरबीसी हमने कितने पढ़े थे? हमने देखा था कि मैन में ज़्यादा होते हैं और विमेन में कम होते हैं, वुमेन में कम होते हैं। वुमेन में चार पॉइंट पाँच मिलियन पर M M cube of blood होते हैं, ठीक है। और जबकि मैन में क्या होते हैं, पाँच मिलियन पर M M cube of blood होता है, ठीक है। सो राइज इन डब्ल्यूबीसीज, जो राइज होता है, अगर मान लो क्या मैंने आपको बोला कि ये जो ल्यूकोसाइट्स हैं, जब टोटल ल्यूकोसाइट काउंट बढ़ रहा है तो आपके बॉडी में क्या है, इन्फेक्शन है। मतलब आपको क्या हुआ है, मतलब आपको क्या हुआ है, ल्यूकोसाइटोसिस हुआ है। क्या हुआ है, ल्यूकोसाइटोसिस, मतलब आपका वाइट ब्लड सेल्स का काउंट बढ़ रहा है। Increased total leukocyte count shows that there is acute bacterial infection. क्या है, किसी प्रकार के बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। अगर एबनॉर्मल इंक्रीज हो रहा है डब्ल्यूसीज में, जैसे कि कहाँ होता है ये, कैंसर्स में होता है। तो जब कैंसर की इंडिकेशन होती है या कैंसर का डाउट होता है डॉक्टर को, तो वो पेशेंट को बोलता है कि जाके आप अपना ब्लड टेस्ट करवाओ, और अगर आपका डब्ल्यूबीसीज बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, क्या हो रखे हैं, बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, तो मेलिग्नेंसी हो जाती है, कैंसर हो जाता है, या फिर क्या हो सकता है, ल्यूकेमिया भी हो सकता है, जिसको और क्या बोला जाता है, ब्लड कैंसर भी हो सकता है। So fall in WBCs is called leukopenia. अगर क्या हो गया है, डब्ल्यूबीसीज का काउंट, डब्ल्यूबीसीज का काउंट आपकी सेना बहुत ही कम हो गई है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, ल्यूकोपेनिया बोल रहे हैं। क्योंकि कुछ कंडीशंस में जैसे कि फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है, तो क्या हो रहा है, आपके वाइट ब्लड सेल्स नहीं बन रहे हैं, सो टोटल ल्यूकोसाइट काउंट जो है आपके डब्ल्यूबीसी का वो गिर जाएगा। Total count of WBCs is useful in diagnosis of various diseases. Normal or low TLC is in viral infection, malaria and typhoid and tuberculosis. इतनी बात समझ आई। अब शेप की अगर हम बात करें तो शेप क्या है, राउंडेड भी हो सकते हैं और इरेगुलर भी हो सकते हैं। कैसे होते हैं, राउंडेड भी हो सकते हैं और इरेगुलर भी हो सकते हैं, लेकिन इनमें, इन डब्ल्यूबीसीज में, इन डब्ल्यूबीसीज में क्या होता है, एक इनके पास एडवांटेज होता है, उस एडवांटेज को हम बोलते हैं डायापिडेसिस। क्या बोलते हैं, डायापिडेसिस बोलते हैं। ये क्या करते हैं, ये ब्लड में से, ब्लड कैपिलरी में से स्क्वीज करके बाहर निकल जाते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एक डब्ल्यूबीसी चल रहा है, इसको बाहर जाना है, इसको बाहर क्या दिखा है, कोई फॉरेन बॉडी पार्टिकल दिखा है, फॉरेन बॉडी पार्टिकल दिखा है, तो ये क्या करेगा, ये यहाँ से ऐसे स्क्वीज होके चला जाएगा। इरेगुलर शेप होती है इनकी, अमीबा जैसी। तो ये क्या कर सकते हैं, अपने शेप को चेंज करके बाहर जा सकते हैं, और इसको या तो इनगल्फ कर लेंगे, जो भी ये डब्ल्यूबीसी होगा ये इसको क्या करेगा, अपने फंक्शन के हिसाब से इसके ऊपर काम करेगा। इतनी बात समझ आ गई। तो इस फिनोमिनन को हम क्या बोलते हैं, diapedesis. They can change their shape like amoeba and are thus capable of amoeboid movement, right. This enables them to squeeze out of the blood capillaries into the tissues.
जो क्या होते हैं, एक्स्ट्रा वैस्कुलर रीजन्स होते हैं। क्या होते हैं? एक्स्ट्रा वैस्कुलर रीजन्स होते हैं। मतलब कि ये आपके पास क्या है, सेल्स हैं, ये आपके पास क्या है, सेल्स हैं, और यहाँ पर कोई फॉरेन बॉडी पार्टिकल आ गया है, यहाँ पर कोई आ गया है क्या, फॉरेन बॉडी पार्टिकल आ गया है यहाँ पर कोई, और यहाँ पर क्या है आपके पास में, कैपिलरीज हैं। क्या है, कैपिलरीज हैं। अब कैपिलरी में कौन जा रहा है, कैपिलरी में जा रहा है आपका ये डब्ल्यूबीसी। तो डब्ल्यूबीसी क्या करेगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, और यहाँ से ये फॉरेन बॉडी पार्टिकल कुछ सिग्नल्स देगा। सिग्नल देगा तो क्या होगा, वहां पर जो ये डब्ल्यूबीसी है ये अपना करेगा चेंज शेप। क्या करेगा, अपना चेंज करेगा शेप, और यहाँ से ऐसे ये स्क्वीज होके निकल जाएगा। शेप चेंज करी इसने, क्या करी, शेप चेंज करी इसने, शेप चेंज करके ही कहाँ आ जाएगा, ये यहाँ एक्स्ट्रा वैस्कुलर रीजन में आ जाएगा। एक्स्ट्रा वैस्कुलर रीजन मतलब extra vascular region, extra vascular region मतलब हमारी जो वेसल्स हैं, ब्लड वेसल्स हैं, उनसे बाहर टिश्यूज में आ जाएगा। ठीक है, इस प्रोसेस को हमने क्या बोला है, ये जो चेंजिंग ऑफ शेप है इसको हमने क्या बोला है, डायापिडेसिस। क्या बोला है, डायापिडेसिस, ये यहाँ पर भी लिखा हुआ है, राइट। सो साइज कैसा है, साइज कैसा है इनका, आरबीसी से बड़े होते हैं, ये 12 टू 20 माइक्रोमीटर के होते हैं इन डायमीटर। जबकि जो हमारा आरबीसी था, जबकि जो हमारा आरबीसी था वो क्या था, 7 टू 8 माइक्रोमीटर का था। ये कितने हैं, 12 टू 20 माइक्रोमीटर के हैं। अगर कलर देखें इनका तो कलर कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं, क्योंकि इनके पास कोई भी पिगमेंट नहीं है। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं, अब हम आते हैं स्ट्रक्चर के ऊपर। So a leukocyte consist of a cell membrane. Cell membrane तो होगी। आरबीसी से अगर इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें डिफरेंस है तो इसमें ऑर्गेनलीज हैं, मतलब इनके पास क्या है, न्यूक्लियस है, इनके पास माइटोकॉन्ड्रिया भी होगा। इनका दिल आरबीसी जितना बड़ा नहीं है, इनका दिल आरबीसी जितना बड़ा नहीं है, तो इनके पास न्यूक्लियस भी है, माइटोकॉन्ड्रिया भी है, गोल्जी अपैरेटस भी है। क्या है, गोल्जी अपैरेटस भी है, सेंट्रियोल्स भी हैं। क्या है, सेंट्रियोल्स भी हैं, और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ईआर भी है। अब आप खुद सोच लो ना कि क्या है ये सब इनके पास क्यों है, आरबी डब्ल्यूबीसीज के पास ये सब कैसे है, क्योंकि जो डब्ल्यूबीसीज हैं वो वाइट हैं। कैसे हैं, वाइट हैं, उनके पास क्या नहीं है, हीमोग्लोबिन नहीं है, क्योंकि हीमोग्लोबिन तो सारा किसके पास है, आरबीसीज के पास है। इनके पास हीमोग्लोबिन नहीं है, तो इनके साइटोप्लाज्म में बहुत सारी जगह है। अब बहुत सारी जगह है तो डब्ल्यूबीसी ने बोला जब मेरे को आप भगवान जी हीमोग्लोबिन दे ही नहीं रहे हो, मेरा साइटोप्लाज्म तो खाली पड़ा है, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं nucleus, mitochondria, Golgi apparatus, centrioles, ER और बाकी सारे अपने क्या ऑर्गेनलीज ले लेता हूँ। तो क्या होता है, साइटोप्लाज्म में mitochondria, Golgi apparatus, centrioles and ER, ये सारी चीज़ें होती हैं। और सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो ये है कि आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता और डब्ल्यूबीसी में न्यूक्लियस होता है। इतनी बात समझ आ गई। टाइप्स की अगर हम बात करें तो हम इतनी भतेरे बार फ्लो चार्ट बना चुके हैं कि हमारे को पता है कि डब्ल्यूबीसी दो तरह के होते हैं, एक जिनमें ग्रैन्यूल्स होते हैं ग्रैन्यूलोसाइट्स, और एक जिनमें ग्रैन्यूल्स नहीं होते ए ग्रैन्यूलोसाइट्स। ये तो दिशा मैम बता ही चुकी है हमारे को, राइट। तो अब ये क्या आ गए हमारे पास, टाइप्स आ गए, जिसमें से क्या है न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स और इओसिनोफिल्स तो ग्रैन्यूल्स वाले हैं। तो आप इमेज देख के बता सकते हो कि देखो ये इनको क्या दिख रहे हैं, पिंक पिंक ग्रैन्यूल्स दिख रहे हैं इनके, पिंक पिंक ग्रैन्यूल्स आपको दिख रहे हैं सब में। ये सब में क्या दिख रहे हैं, पिंक पिंक ग्रैन्यूल्स दिख रहे हैं। तो जो पिंक कलर के हैं वो ग्रैन्यूलोसाइट्स हैं, और जो ब्लू कलर के विदाउट ग्रैन्यूल्स हैं, जिनमें ग्रैन्यूल्स आपको नहीं दिख रहे हैं, वो क्या है, वो क्या है, वो है हमारे agranulocytes, that is monocytes and lymphocytes. अब न्यूट्रोफिल्स कैसे होते हैं, ये भी फैगोसिटिक इन नेचर होते हैं। न्यूट्रोफिल्स कैसे होते हैं, फैगोसिटिक होते हैं नेचर में। मोनोसाइट्स कैसे होते हैं, मोनोसाइट्स भी कैसे होते हैं, फैगोसिटिक होते हैं। जब तक ये सेल में नहीं जाते तब तक ये मोनोसाइट जैसे रहते हैं, लेकिन जैसे ही ये सेल में घुसते हैं ये क्या बन जाते हैं, मैक्रोफेजेस बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, मैक्रोफेजेस बन जाते हैं। और फॉरेन बॉडी का, फॉरेन बॉडी पार्टिकल का क्या कर देते हैं, फैगोसाइटिस कर देते हैं, मतलब जाते हैं उसके बाद उसको क्या कर लेते हैं, खा लेते हैं, अपने अंदर ले लेते हैं। ठीक है, तो न्यूट्रोफिल का काम क्या है, बैक्टीरिया, फंजाई और फॉरेन पार्टिकल या फॉरेन डेब्रिस जो भी है, पुराना फॉरेन कचरा है उसको खा जाएंगे। मोनोसाइट्स भी यही करते हैं, क्लीन अप डैमेज सेल्स, जो डैमेज सेल्स हैं, टूटे हुए सेल्स हैं, मर गए हैं सेल्स हमारे शरीर में, वियर एंड टीयर हो रहा है, उसको कौन क्लीन अप करेगा, मोनोसाइट्स करेंगे। इओसिनोफिल्स क्या करते हैं, एलर्जिक रिस्पॉन्स में काम आते हैं, मतलब क्या है, पैरासाइट्स को मारते हैं, कैंसर सेल्स में बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और एलर्जिक रिस्पॉन्सेज करते हैं। लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, lymphocytes, B lymphocytes and T lymphocytes होते हैं, ये एंटीबॉडी बनाने का काम करते हैं। मतलब कोई भी अगर पार्टिकल आ जाता है, कोई भी अगर ये पार्टिकल आ जाता है तो क्या करेंगे, इसके ऊपर जाके एक छोटा सा फ्लैग लगा देंगे कि अगर ये कोई फॉरेन बॉडी पार्टिकल है तो ये फॉरेन बॉडी पार्टिकल जाके किसको प्रेजेंट कर देते हैं, ये किसको प्रेजेंट कर देते हैं, एमएचसी कॉम्प्लेक्स को प्रेजेंट कर देते हैं जाके, that is major histocompatibility complex. MHC complex क्या होता है, मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स होता है। तो जब भी क्या होगा, जब भी कोई भी फॉरेन बॉडी पार्टिकल को फ्लैग किया जाएगा तो उसको किसको प्रेजेंट किया जाएगा, किसको प्रेजेंट किया जाएगा, उसको प्रेजेंट किया जाएगा एमएचसी को, मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स को। इतनी बात समझ आ गई। तो क्या करते हैं, फाइट करते हैं वायरसेस को और एंटीबॉडीज बनाते हैं। कौन बनाते हैं? लिम्फोसाइट्स। बेसोफिल्स क्या करते हैं, बेसोफिल्स क्या करते हैं, एलर्जिक रिस्पॉन्स में काम आते हैं। साथ ही में ये जो बेसोफिल्स होते हैं ये मास्ट सेल्स की तरह काम आते हैं। क्या करते हैं, मास्ट सेल्स की तरह काम आते हैं। और ये क्या रिलीज करते हैं, हिपैरिन रिलीज करते हैं, एंटीकोएगुलेंट होता है। साथ ही में हिस्टामिन भी रिलीज करते हैं। हिस्टामिन भी कौन रिलीज करता है, ये रिलीज करते हैं। और क्या रिलीज करते हैं, ये सेरोटोनिन रिलीज करते हैं। क्या रिलीज करते हैं, सेरोटोनिन रिलीज करते हैं। मास्ट सेल्स की तरह काम करते हैं ये। इतनी बात समझ आ गई। सो agranulocytes are the one जिनमें granules are not found, cytoplasm में नहीं मिलते हैं। और ग्रैन्युलोसाइट्स दो तरीके के होते हैं, मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स की अगर हम बात करें तो लिम्फोसाइट्स क्या हैं, they are smaller in size containing scanty cytoplasm. इनमें क्या होता है, साइटोप्लाज्म आपका काफ़ी कम होता है, लार्ज राउंडेड न्यूक्लियस होता है। क्यों साइटोप्लाज्म कम होता है? क्योंकि ये होते तो काफ़ी बड़े सारे हैं, लेकिन इनके अंदर का जो न्यूक्लियस है वो काफ़ी जगह इकट्ठा कर लेता है। तो इसलिए ये जो न्यूक्लियस जब काफ़ी जगह इकट्ठा कर लेता है, घेर लेता है, तो इनके अंदर का जो साइटोप्लाज्म है ना उसको जगह काफ़ी कम मिलती है। उनको क्या होता है, साइटोप्लाज्म को जगह काफ़ी कम मिलती है, इसलिए इनमें साइटोप्लाज्म स्कैंटी होता है। नॉन मोटाइल होते हैं और नॉन फैगोसाइटिक होते हैं। कैसे होते हैं? ये मारधाड़ नहीं मचाते, ये कत्लेआम नहीं करते। लिम्फोसाइट्स कैसे, ये कत्लेआम नहीं करते, ये मारधाड़ नहीं मचाते, इसलिए इनको क्या बोला गया है, नॉन फैगोसाइटिक। ये क्या बनाते हैं, आप इनको कैसे याद रख सकते हो? आप बोल सकते हो कि ये बुलेट्स बनाते हैं, गोलियां बनाते हैं, जिससे कि कौन मरेंगे, हमारे फॉरेन बॉडी पार्टिकल्स या फिर वायरसेस बनेंगे। क्या बुलेट्स बनाते हैं ये, एंटीबॉडीज बनाते हैं। ठीक है, स्टोरी सुनाने के लिए, आपको याद करने के लिए बता रही हूँ कि जो लिम्फोसाइट्स हैं वो बुलेट्स बनाते हैं। कौन सी बुलेट्स बनाते हैं, कौन सी गोलियां बनाते हैं, एंटीबॉडीज बनाते हैं। ठीक है, so they produce antibodies to destroy microbes, microbes को मारने के लिए, उनके टॉक्सिन्स को रिजेक्ट करने के लिए। अब क्या होता है, मान लीजिए किसी इंसान में किडनी क्या हुई है, रिप्लेस हुई है, किडनी ट्रांसप्लांट हुई है। मतलब मान लीजिए एक पेशेंट है, उसमें क्या हो गई, एक किडनी फेल हो गई। दो किडनी होती है हमारे शरीर में, उन दो किडनीज में से एक किडनी हो गई फेल। अब क्या करना है, उसको किसी कोई क्या मिल गया है, डोनर मिल गया है, किडनी का क्या मिल गया है, डोनर मिल गया है। अब क्या होगा, उसकी किडनी को हमारी बॉडी में लगा दिया। उसकी किडनी को जब हमारी बॉडी में लगा दिया तो कई बार क्या होता है, ये जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि इनको लगता है कि ये जो किडनी है ये मेरे बॉडी की नहीं है, ये कोई घुसपैठिया है जो मेरे शरीर में आ गई है, तो ये उस किडनी के ऊपर अपनी इन बुलेट से अटैक करते हैं। क्या करते हैं? इन बुलेट से अटैक करते हैं और उस किडनी को डैमेज करने का काम करते हैं। ये दूसरे के साथ भी क्या करते हैं, अगर माइक्रोब्स आ जाए या कोई फॉरेन बॉडी बॉडी पार्टिकल आ जाए या टॉक्सिन जहर आ जाए, कोई जहरीला पदार्थ आ जाए, तो उनके साथ भी ये वैसा ही व्यवहार करेंगे। क्या बनाएंगे? बुलेट्स बनाएंगे, एंटीबॉडीज बनाएंगे और उनको मारने का काम करेंगे। लेकिन क्या है, जब इनके पास में क्या आ रही है, किडनी आ रही है, फॉरेन किडनी आ रही है, तो क्या हो रहा है, इनको नहीं पता कि वो किडनी काम की है, इनको तो सिर्फ ये लग रहा है कि वो फॉरेन बॉडी पार्टिकल है, हमारा काम है हम इस शरीर में से फॉरेन बॉडी पार्टिकल को निकालना। तो ये अपनी बुलेट्स बनाते हैं, एंटीबॉडीज बनाते हैं और उसके ऊपर अटैक करने लग जाते हैं। साथ ही में जब क्या है, जब हमारे बॉडी में कोई ट्यूमर बन रहा है, कोई क्या बन रहा है, ट्यूमर बन रहा है, तब भी क्या होगा, इनका नंबर बढ़ जाएगा। क्या होगा, इनका नंबर बढ़ जाएगा। और ये किस में मदद करते हैं, हीलिंग में भी मदद करते हैं, घाव को भरने में भी मदद करते हैं। इनका दो मेजर ग्रुप्स होते हैं, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। ठीक है, अब समझ आ गई आपको ये कौन है, ये हमारे लिम्फोसाइट्स है। इनमें देखो माइटोकॉन्ड्रिया भी है, न्यूक्लियस देखो कितना बड़ा न्यूक्लियस है, जो माइटोकॉन्ड्रिया है, ईआर है, गोल्जी अपैरेटस है, ये सब साइड में बैठे हैं। ये सब कहाँ बैठे हैं, साइड में बैठे हैं, क्योंकि इनमें क्या है, जो साइटोप्लाज्म है वो काफ़ी कम है। क्या है, साइटोप्लाज्म है वो काफ़ी कम है, है कि नहीं है। और इनकी शेप देखो कैसी है, अमीबॉइड शेप है। तो लिम्फोसाइट्स जो होते हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं 20 to 40% of all white blood cells. मैंने आपको क्या बताया था, N L M E B, ये बताया था। ये एन तो 60 टू 65% थे, लेकिन लिम्फोसाइट्स कितने थे, 20 टू 25% थे। याद आया कि नहीं आया? ठीक है, सो अब आ जाते हैं हम मोनोसाइट्स पे। तो जो ये मोनोसाइट्स होते हैं ये होते हैं largest of leucocytes. White blood cells में ये सबसे बड़े होते हैं और अमीबॉइड शेप में होते हैं। इनका शेप भी कैसा होता है, अमीबॉइड शेप का होता है। सारे डब्ल्यू बी सीज का शेप अमीबॉइड शेप का होता है। इनमें क्या होता है, काफ़ी सारा साइटोप्लाज्म होता है और न्यूक्लियस जो होता है वो बीन शेप का होता है। मतलब अगर आपका ये मोनोसाइट है तो इसके अंदर का जो आपका न्यूक्लियस होगा वो कुछ ऐसा होगा। कैसा होगा, बीन शेप का होगा। They are motile and phagocytic. मैंने तो आपको पहले ही कह दिया था कि भाई ये मोनोसाइट जो है मैक्रोफेजेस का काम करते हैं। M for monocytes, M for macrophages and M for मारधाड़। ठीक है, सो आप ऐसे याद रखोगे कि फैगोसाइटिक नेचर में होता है एंड इनगल्फ कर जाते हैं बैक्टीरिया को और सेल्यूलर डेब्रिस को। ठीक है, generally they change into macrophages after entering the tissue spaces, right. अब मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको क्या बताया था कि मान लीजिए आपके पास क्या है, टिश्यूज है। ये क्या है, टिश्यूज है। इन टिश्यूज में यहाँ पर क्या है, ब्लड कैपिलरी है, वेसल्स हैं। यहाँ पे क्या है, ब्लड वेसल्स हैं। इनमें मान लीजिए ये मोनोसाइट ऐसे चल रहा है, मोनोसाइट ऐसे चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आ गया है, एक फॉरेन पार्टिकल आ गया है। ये क्या आ गया है, एक फॉरेन पार्टिकल आ गया है। अब ये मैक्रोफाज क्या, मोनोसाइट, अभी तो मैक्रोफाज बना नहीं, लेकिन ये जो मोनोसाइट है ये यहाँ से ऐसे पिचक के निकलेगा। कैसे डायापीडेसिस करेगा, ये डायापीडेसिस करेगा, ऐसे पिचक के निकलने की कोशिश करेगा और पिचक के निकल के कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। और ये इसके चारों तरफ ऐसे क्या बना लेगा, इसको इनगल्फ करने की प्लानिंग करेगा। इसके चारों तरफ लिपिड गया। अब क्या होगा, ये जो फॉरेन बॉडी पार्टिकल है ये इसके अंदर आ जाएगी ऐसे। कैसे आ जाएगी इसके अंदर, ऐसे आ जाएगी यहाँ पर, ठीक है। ये क्या हुआ, दिस इज फैगोसाइटोसिस, मतलब क्या हो गया, वो उसको खा गया, इनगल्फ कर गया, फैगोसाइटोसिस, ठीक है। अब इस मैक्रोफाज के अंदर क्या होता है, इनके पास लाइजोसोम्स होते हैं। क्या होते हैं इनके पास में, इनके पास में होते हैं लाइजोसोम्स, मतलब इनके पास में कुछ ऐसे बैग्स होते हैं जिनके अंदर डिग्रेडिंग एंजाइम्स होते हैं, या क्या होते हैं, टॉक्सिन्स को डिस्ट्रॉय करने वाले एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, इन दोनों का मिलन हो जाएगा। इन दोनों के मिलन होने से क्या होगा, इन दोनों का मिलन होगा, ये हुआ लाइजोजाइम का फॉरेन बॉडी पार्टिकल के साथ में मिलन। अब क्या होगा, इसके अंदर ये जो फॉरेन बॉडी पार्टिकल है, जब ये दोनों मिल गए, जुड़ गए, तो यहाँ पर जो एंजाइम्स थे वो इसके ऊपर एक्शन करेंगे, इसके ऊपर एक्शन करेंगे। अब एक्शन करेंगे तो क्या होगा, जब एक्शन करेंगे तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसके फ्रैगमेंट्स हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, यहाँ पर इस फॉरेन बॉडी पार्टिकल के क्या हो जाएंगे, फ्रैगमेंट्स हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, टूट जाएगा ये, ठीक है, समझ आ गई। तो या तो ये किसको जाके, इसका एक फ्रैगमेंट जाके ये किसी को एमएचसी को प्रेजेंट कर सकता है, या फिर इसको ऐसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। इतनी बात समझ आ गई। तो क्या हो रहा है, they change into macrophages after entering the tissue spaces. ये हमने देख लिया कि कैसे मैक्रोफाज बन गया मोनोसाइट। अब ये क्या है, ये हमारा मैक्रोफाज है। क्या है ये, हमारा मैक्रोफाज है, राइट। मैक्रोफाज के पास में आप ये देख रहे हो, इसका इसका क्या देख रहे हो आप, ये न्यूक्लियस देख रहे हो। कैसा है इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस है बीन शेप्ड न्यूक्लियस। कैसा है इसका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस कैसा है, बीन शेप्ड न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म है इसके पास, काफी सारा साइटोप्लाज्म है, सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, और क्या है, लाइसोसोम। इसी की ही मैं बात कर रही थी कि ये जो क्या है, बॉडीज हैं, ये लाइसोसोम्स हैं। क्या है ये, लाइसोसोम्स है। दूसरे पे हम आते हैं हमारे ग्रैन्युलोसाइट्स। ये थे हमारे मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, जो कि क्या थे, ए ग्रैन्युलोसाइट्स थे। अब हम आते हैं ग्रैन्युलोसाइट्स पे। तो ग्रैन्युलोसाइट्स क्या होते हैं, ग्रैन्यूल्स होते हैं उनके साइटोप्लाज्म में। उनका भी क्या होता है, न्यूक्लियस इर्रेगुलर होता है, लोब्ड होता है न्यूक्लियस। मतलब क्या होता है, या तो बाइलोब्ड हो सकता है, बाइलोब्ड हो सकता है, या फिर क्या होगा, ट्राइलोब्ड हो सकता है, ठीक है, लोब्ड। और क्या हो सकता है, सब डिवाइडेड हो सकता है, मतलब ऐसे पतली जॉइंट से, कनेक्शन से ऐसा जुड़ा हुआ हो। सो, इनकी जो स्टेनिंग प्रॉपर्टी होती है, अगर ये मान लीजिए एसिड डाई से होते हैं स्टेन, अगर इनको एसिडिक स्टेन से डाई करना हो, ठीक है, एसिडिक डाई से स्टेन करना हो, या बेसिक डाई से स्टेन करने वाले हो, या फिर ये क्या दोनों एसिडिक, दोनों एसिडिक और बेसिक डाई से स्टेन होते हो, इन स्टेनिंग प्रॉपर्टीज के ऊपर इनका क्या रखा गया है, नाम रखा गया है। इन स्टेनिंग प्रॉपर्टीज के हिसाब से ये तीन तरीके के होते हैं, राइट right. सबसे पहले होता है इओसिनोफिल, जिसको डाई करने के लिए हमारे को क्या चाहिए, एसिडिक डाई चाहिए। क्या चाहिए, एसिडिक डाई चाहिए। इनका न्यूक्लियस कैसा होता है, टू लोब्ड होता है। देखो कैसा है, टू लोब दिख रहे हैं, ये ऐसे पतले से जंक्शन से जॉइंट है, एक लोब ये रहा और एक लोब इसका ये रहा। और ये आपको पिंक पिंक ग्रैन्यूल्स दिख रहे हैं, ये क्या है, ये है ग्रैन्यूल्स, इसलिए ये क्या है, ग्रैन्यूलोसाइट्स है, राइट। इनके ग्रैन्यूल्स क्या करते हैं, एसिडिक स्टेन लेते हैं। इओसिन स्टेन जो होता है, इओसिन डाई जो होती है वो एसिडिक होती है, और उनका number, their number increases in people with allergic condition such as asthma and hay fever. मैंने आपको क्या बताया था, जब भी क्या होता है किसी इंसान को एस्थमा होता है, तो एस्थमा किस वजह से होता है, एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है यूजुअली, कि पोलन ग्रेन से हो गया, डस्ट पार्टिकल से हो गया, तो ये रिएक्शन कौन देगा, इओसिनोफिल्स देगा। इनका जो नंबर है वो इओसिनोफिल्स जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं एस्थमा और हे फीवर में, ठीक है। They also help in dissolving blood clot, जो क्लॉट बन गया है उसको डिसॉल्व करने में मदद करते हैं। नॉन फैगोसाइटिक होते हैं and play important part in the immune system. इनकी कुछ सिमिलैरिटी लाइसोसोम्स के साथ होती है और ये इजीली कहाँ अटैच कर जाते हैं, can attach themselves to parasitic forms and cause their destruction by liberating lysosomal enzymes on their surface. मतलब इनको कोई अगर फॉरेन बॉडी पार्टिकल दिख गया या पैरासाइट दिख गया जो हमारी बॉडी में आके हमारी बॉडी पे फीड कर रहा है, तो ये जाएंगे, इओसिनोफिल जाएगा, उसके ऊपर जाके चिपक जाएगा और वहां पे अपने लाइसोसोमल एंजाइम्स निकाल देगा। जैसे माइक्रोसोम्स में क्या थे, सॉरी मैक्रोफाजेस में क्या थे? मैक्रोफाजेस में अंदर उनके क्या थे? लाइजोसोम्स थे। तो उनके ऊपर अंदर भी क्या था? लाइजोसोमल एंजाइम्स थे, जो वो क्या करते थे, जो उन्होंने खाया था फॉरेन बॉडी पार्टिकल उसको उससे मिला देते थे और डिस्ट्रॉय कर देते थे। अब जो बेसोफिल्स होते हैं, ये बेसोफिल्स किससे स्टेन होते हैं? बेसिक डाई से स्टेन होते हैं, इसलिए इनका नाम क्या है? बेसोफिल। ठीक है, इनका जो न्यूक्लियस है आप देखोगे थ्री लोब्ड होता है। कैसा होता है? थ्री लोब्ड होता है। ये देखिए, एक लोब ये रहा, एक लोब ये यहाँ है और एक लोब ये पीछे की तरफ है। तो वन टू थ्री लोब्ड है। तो इनका न्यूक्लियस कैसा है? थ्री लोब्ड न्यूक्लियस है और आपको ग्रैन्यूल्स तो दिख ही रहे होंगे। और ये जो ग्रैन्यूल्स हैं ये बेसिक डाई से स्टेन होते हैं। किससे स्टेन होते हैं? बेसिक डाई से स्टेन होते हैं, इसलिए इन सेल्स का नाम क्या है? बेसोफिल्स हैं। इनके पास क्या है? कम होते हैं पर ग्रैन्यूल्स, लेकिन कैसे होते हैं? कोर्स ग्रैन्यूल्स होते हैं। बेसिक स्टेन लेते हैं जिसको बोला जाता है मिथाइलिन ब्लू। क्या बोला जाता है? Methylene blue. अब मैंने आपको कहा था कि जो बेसोफिल्स होते हैं वो तीन तरीके के हार्मोन सिक्रीट करते हैं मास्ट सेल्स की तरह, heparin, serotonin and histamine. So they are probably like mast cells of connective tissues. Connective tissues में हमने मास्ट सेल्स पढ़े थे, जो हमने कहा था कि कनेक्टिव सेल्स प्रेजेंट होते हैं कनेक्टिव टिश्यूज में, उनमें से एक मास्ट सेल भी होता है। मास्ट सेल का काम क्या था? हिपैरिन, हिस्टामिन और सेरोटोनिन रिलीज करना था, जिसमें से अब अगर हम ज-, या, याद करें, अगर हम याद करें तो हिपैरिन का काम क्या था? हिपैरिन का काम अभी हमने ये ब्लड में भी पढ़ा है कि हिपैरिन का काम क्या है? एंटी कोआगुलेंट है। क्या है ये? एंटी कोआगुलेंट है, मतलब ब्लड को ये क्लॉट नहीं होने देगा, जमने नहीं देगा। ये हिपैरिन हो गया। उसके बाद जो हिस्टामिन रिलीज कर रहे हैं, और क्या रिलीज कर रहे हैं? हिस्टामिन रिलीज कर रहे हैं। हिस्टामिन क्या होता है? वैसोडाइलेटर होता है। क्या होता है? वैसोडाइलेटर होता है। मतलब अभी अगर आपकी ब्लड वेसल का डायमीटर इतना है, ठीक है, तो अगर आप क्या दोगे, हिस्टामिन अगर आप देते हो तो उसका डायमीटर चौड़ा हो जाएगा। ठीक है, क्या हुआ है, अभी आपका ये ब्लड वेसल है, इसका डायमीटर सिर्फ इतना सा है, ठीक है, ये क्या है आपका ब्लड वेसल है, ठीक है, आपने क्या रिलीज करवा दिया, हिस्टामिन रिलीज करवा दिया और इसका डायमीटर कितना चौड़ा हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? अब क्योंकि ये डायमीटर चौड़ा हो गया तो यहाँ पर क्या आ रहा है, ब्लड आ रहा है। ब्लड वेसल्स में क्या फ्लो करता है, ब्लड फ्लो करता है ना, तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, इतना ही ब्लड फ्लो कर सकता है। लेकिन जब पाइप का मुंह चौड़ा हो गया, ब्लड वेसल का क्या हो गया, डायमीटर बढ़ गया, तो ज्यादा पानी आ सकता है ना, मतलब क्या होगा, ज्यादा ब्लड आएगा। तो जिस जगह में भी वैसोडाइलेशन होगा, वैसो मतलब वेसल्स, ब्लड वेसल्स, वैसो मतलब वेसल्स और डायलेशन मतलब चौड़ा होना। मतलब क्या हो रहा है, ब्लड वेसल्स का चौड़ा हो रहा है, डायमीटर बढ़ रहा है, तो ब्लड का इनफ्लो ज़्यादा होगा। तो जहां पर भी ब्लड का इनफ्लो ज़्यादा होगा वहां पर क्या आ जाएगी, हमारे को रेडनेस देखने को मिल सकती है, रेडनेस देखने को मिल सकती है। क्या देखने को मिल सकती है, रेडनेस देखने को मिल सकती है। R E D N E double S. अगर ये पढ़ने में नहीं आ रहा है तो इसको हम वाइट से ही लिख देते हैं। तो जहां पर भी क्या हो रहा है, वैसोडाइलेशन हो रहा है, ब्लड का इनफ्लो बढ़ेगा, ब्लड का क्या बढ़ेगा, इनफ्लो बढ़ जाता है। ब्लड के इनफ्लो बढ़ने से क्या होगा, वहां पे आरबीसी का नंबर बढ़ेगा, आरबीसी के नंबर से वहां पर क्या होगा, उस एरिया में रेडनेस आएगी। रेडनेस आने से क्या होगा, इन्फ्लेमेशन होगा। क्या होगा, सूजन होगी, क्योंकि वहां की वेसल्स सूज गई हैं। इन्फ्लेमेशन होगा तो वहां पर क्या हो सकता है, वहां पर क्या हो सकता है, थोड़ी सी वार्मथ आ सकती है, गर्मी हो सकती है, हीट प्रोड्यूस हो सकती है। साथ ही में क्या होगा, ये इन्फ्लेमेशन से पेन भी होगा। क्या होगा, पेन भी होगा। ठीक है, इतनी बातें समझ आ गई। दूसरा क्या है हमारा, दूसरा जो रिलीज करते हैं बेसोफिल्स, वो क्या है, वो बिल्कुल इसका ऑपोजिट है, सेरोटोनिन। तो सेरोटोनिन क्या करता है, सेरोटोनिन क्या करता है, वैसो वेसल का क्या करता है, कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। क्या करता है, कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। मतलब अगर आपका, अगर आपका ब्लड वेसल का डायामीटर ये है, अगर आपका ब्लड वेसल का डायामीटर ये है और अगर आपने सेरोटोनिन दे दिया है तो आपका ब्लड वेसल का डायामीटर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। दिख रहा है आपको, अभी ब्लड वेसल का डायामीटर ये है, आपने सेरोटोनिन रिलीज किया, ब्लड वेसल का डायामीटर बिल्कुल ही कम हो गया। इतनी बातें समझ आ रही है। सो, ये कैसे हैं, ये मास्ट सेल की जैसे, मास्ट सेल का भी यही काम होता है कनेक्टिव टिश्यूज में। अब हम आते हैं न्यूट्रोफिल्स के ऊपर। सो न्यूट्रोफिल्स कितने थे हमारे पास, 62 65। मोस्ट नंबर ऑफ न्यूट्रोफिल्स का ही होता है ल्यूकोसाइट्स में। सो न्यूक्लियस कैसा होता है, लोब्ड होता है और इनमें फाइन ग्रैन्यूल्स होते हैं। ये क्या होता है, दोनों acidic stain, acidic plus basic stain, दोनों स्टेन से ये क्या होते हैं, डाई होते हैं। दोनों स्टेन से क्या होते हैं, ये डाई होते हैं। ठीक है, ये दोनों तरीके के एसिडिक और बेसिक स्टेन से डाई हो सकते हैं। न्यूट्रोफिल्स क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं, मोस्ट न्यूमरस, 60 टू 65% होते हैं। कुछ न्यूट्रोफिल्स कैसे होते हैं, फीमेल मैमल्स में उनके ऊपर एक क्या लगी हुई होती है, जैसे कि ये न्यूट्रोफिल है, उनके ऊपर एक ऐसी स्टिक लगी हुई होती है। क्या लगी हुई होती है, स्टिक लगी हुई होती है, राइट। या फिर इसको हम और क्या बोल सकते हैं, स्टॉक भी बोल सकते हैं। तो ये क्या होती है, बार बॉडी होती है। क्या होती है, this lobe is called drum stick, right, और बार बॉडी। इसको किसने देखा था, इसको किसने देखा था? इसको देखा था साइंटिस्ट ना जिनका नाम था Barr. So drumstick is formed by transformation of an X chromosome, right? So they eat harmful germs and therefore they are phagocytic in nature. So क्या है, जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं उनका भी नेचर कैसा होता है? फैगोसिटिक ही होता है, राइट right? अब यहाँ पर एक डायग्राम है कि न्यूट्रोफिल्स एक्शन कैसे करते हैं। अब देखो बाकियों का तो मैंने आपको डायग्राम बना के दिखाया था, तो मैं सोचा कि यहाँ पे न्यूट्रोफिल को तो ले ही आते हैं। अब न्यूट्रोफिल का क्या है, लोब्ड है न्यूक्लियस, जा रहा है न्यूट्रोफिल, जा रहा है यहाँ से, यहाँ पे क्या आया, बैक्टीरिया आ गया। क्या हुआ, बैक्टीरिया आ गया, तो क्या हुआ, जो बैक्टीरिया है एंटीबॉडी ने आके बैक्टीरिया को मार्क कर दिया। केमिकल सिग्नल क्या करते हैं, जो केमिकल सिग्नल हुए उन्होंने किसको अट्रैक्ट किया, न्यूट्रोफिल्स को अट्रैक्ट किया, क्योंकि जो केमिकल सिक्रीट हुआ वो कहाँ, टिश्यू एरिया में से कहाँ पे डिफ्यूज़ हुआ, कहाँ पे डिफ्यूज़ हुआ, ब्लड वेसल में डिफ्यूज़ हुआ, और उसने न्यूट्रोफिल को बोला कि तुम यहाँ पर आओ। न्यूट्रोफिल ने देखा कि न्यूट्रोफिल ने देखा कि यहाँ पर बैक्टीरिया है। न्यूट्रोफिल ने क्या देखा कि यहाँ पर क्या है, बैक्टीरिया है जिनके ऊपर मार्कर फ्लैग्स लगे हुए हैं। न्यूट्रोफिल आया, न्यूट्रोफिल स्क्वीज होकर बाहर आया। ये जो हो रहा है यहाँ पर, इसको हमने क्या बोला था, डायापिडेसिस बोला था कि नहीं बोला था? तो आपको एक बढ़िया डायग्राम भी दिख गया डायापिडेसिस का। देखो कैसे शेप चेंज करता हुआ यहाँ से पिचक कर वॉल में से बाहर आ गया, राइट। अब क्या करेगा, न्यूट्रोफिल बैक्टीरिया के पास में आएगा और उनको खाने लगेगा। जो जो एंटीबॉडी से मार्क हुए हुए हैं, जो जो क्या है एंटीबॉडी से मार्क हुए हुए हैं। अब क्या हो रहा है यहाँ पर कि मान लो ये क्या है, मान लो कि ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, ठीक है। इस बैक्टीरिया के ऊपर क्या लगा हुआ है, इस बैक्टीरिया के ऊपर लगा हुआ है हमारा एंटीबॉडी। ऐसा होता है एंटीबॉडी। ऐसे बहुत सारे बैक्टीरिया है और हर बॉडी एंटी बैक्टीरिया पे क्या लगा हुआ है, एंटीबॉडी लगा हुआ है। अब क्या होगा, न्यूट्रोफिल आएगा और उसको ऐसे इनगल्फ कर लेगा अपने अंदर। क्या कर लेगा, ऐसे इनगल्फ कर लेगा। और यहाँ सर क्या होगा, ये ऐसे उसने अपने चारों तरफ बना लिया, इन घेरा कर लिया। अब घेरा करने के बाद ये दोनों वॉल्स क्या होंगी, ये दोनों वॉल्स जुड़ जाएंगी यहाँ से, ये दोनों वॉल्स क्या होंगी, जुड़ जाएंगी। और ये एक लोब्यूल या एक क्या होगा, चेम्बर में ऐसा बंद हो जाएगा, ठीक है। ये ऐसा चेम्बर में यहाँ पे बंद हो गया। सो क्या होगा, neutrophil engulfs and destroys marked bacteria. अब इनके पास वही होगा, इनके पास लाइसोसोम होगा, वो इससे इसको मिल जाएगा। लाइसोसोमल एंजाइम्स क्या होंगे, जो बैक्टीरिया है उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, ब्रेक डाउन कर देंगे। इतनी बात समझ आ गई, ठीक है। अब क्या है, फॉर्मेशन ऑफ ल्यूकोसाइट्स। जो ल्यूकोसाइट्स है उसका बनने को हम क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइटोसिस और ल्यूकोपोएसिस, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है, ल्यूकोसाइटोसिस है, और हमने किसको बोला था, जब ल्यूको जब ल्यूको किसका, ल्यूकोसाइट्स का नंबर बढ़ रहा था, किसका बढ़ रहा था, ल्यूकोसाइट्स का नंबर बढ़ रहा था, उसको भी हमने क्या बोला था, ल्यूकोसाइटोसिस बोला था। अब आप अगर याद करो आरबीसी के बनने को हमने क्या बोला था, इरिथ्रोपोएसिस। क्या बोला था, इरिथ्रोपोएसिस। सॉरी स्पेलिंग रॉन्ग हो गई यहाँ पे, इरिथ्रोपोएसिस, ठीक है, ये बोला था। तो अब क्या हो रहा है, ल्यूकोसाइट के बनने को क्या हो रहा है, ल्यूकोसाइट के बनने को हम क्या बोलेंगे, ल्यूकोसाइट के बनने को हम बोलेंगे ल्यूकोपोएसिस। क्या बोलेंगे, ल्यूकोपोएसिस बोलेंगे, ठीक है। So granulocytes and monocytes are formed bone marrow में। जो हमारे ए ग्रैन्युलोसाइट्स हैं वो बोन मैरो में बन रहे हैं। Lymphocytes produce mainly by lymph nodes, spleen, thymus, tonsils, bone marrow and Peyer patches of small intestine. ये कौन बना रहा है लिम्फोसाइट्स, ये सब बना रहे हैं, ठीक है। लाइफ स्पैन क्या है ग्रैन्युलोसाइट्स का, लाइफ स्पैन होता है they are once release from the bone marrow, चार से आठ घंटे ब्लड में सर्कुलेट करते हैं and another four to five days in the tissues. Blood में ये चार से आठ घंटा घूमते रहते हैं और टिश्यूज में जाने के बाद ये चार से पाँच दिन तक वहाँ जिंदा रह सकते हैं। मोनोसाइट्स क्या है, इनकी बहुत छोटी लाइफ स्पैन है, ten to twenty hours only. जो मोनोसाइट्स हैं उनकी लाइफ स्पैन क्या है, बहुत ही छोटी है, राइट। अब क्या है, जो लिम्फोसाइट्स है उनके पास में स्पैन ऑफ फ्यू डेज और मंथ्स और even years, but this depends on the body's needs for these cells. वो महीनों, दिनों, सालों तक जिंदा रह सकते हैं लिम्फोसाइट, लेकिन डिपेंड करता है कि बॉडी की क्या नीड है। अब हम आते हैं लास्ट जो हमारा फॉर्म्ड एलिमेंट है वो है हमारा थ्रोम्बोसाइट्स, प्लेटलेट्स है। अब ये प्लेटलेट्स क्या करते हैं, इनको थ्रोम्बोसाइट्स को मैमल्स में ब्लड प्लेटलेट्स भी बोलते हैं। काफ़ी कम होते हैं, ये काफ़ी कम होते हैं, मतलब वन परसेंट में से डब्ल्यूबीसी भी बनाना है और प्लेटलेट्स भी बनाना है, राइट। तो काफ़ी कम होते हैं आरबीसी से, लेकिन इनका नंबर, लेकिन इनका नंबर डब्ल्यूबीसी से ज़्यादा होता है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी तो कितने होते हैं, पाँच हज़ार से दस हज़ार होते हैं पर M M cube of blood, जबकि ये क्या होता है, ये ढाई लाख से तीन लाख प्लेटलेट्स आपको मिलेंगे पर M M cube of blood. अब ये जो थ्रोम्बोसाइट्स होते हैं ना, ये एक्चुअली में सेल्स नहीं होते हैं, ये सेल्स के क्या होते हैं, फ्रैगमेंट्स होते हैं, टूटे हुए सेल्स के फ्रैगमेंट्स होते हैं। जो ब्लड बना रहा होता है सेल, जो ब्लड की मदर है मेगा कैरियोट, ठीक है, मेगा कैरियोट जो है जब ये ब्रेक डाउन करता है, क्या करता है, जब ये ब्रेक डाउन करता है तो ये अपने कुछ सेल्यूलर फ्रैगमेंट्स छोड़ देता है। क्या छोड़ देता है, कुछ सेल्यूलर फ्रैगमेंट्स छोड़ देता है, जो कि क्या है, जो कि होते हैं हमारे प्लेटलेट्स होते हैं या फिर इनको थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं। अब ये प्लेटलेट्स का काम क्या है? ये ब्लड क्लॉटिंग में मदद करते हैं। प्लाज्मा में एक प्रोटीन हमारे को ज़रूर मिलता है जिसको हम फिब्रोनोजन बोलते हैं, वो भी ब्लड क्लॉटिंग में काम करता है। लेकिन जो थ्रोम्बोसाइट्स होते हैं वो भी क्या बनाते हैं? ब्लड के क्लॉट्स बनाते हैं। जब भी आपके पास क्या होती है, इंजरी होती है, तो ये प्लेटलेट्स जाकर वहां पे क्या बना देते हैं, जाली जैसा स्ट्रक्चर बना देते हैं और खून को जमने पे मजबूर कर देते हैं, ठीक है। So increase and decrease in number of platelets is known as thrombocytosis and cytopenia. मतलब अगर क्या हो रहा है, थ्रोम्बोसाइट्स, थ्रोम्बोसाइट्स का अगर नंबर बढ़ रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे, थ्रोम्बोसाइटोसिस, थ्रोम्बोसाइटोसिस बोलेंगे। अगर नंबर घट रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलेंगे, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलेंगे, ठीक है। सो शेप कैसा होता है, platelets are really fragments rather than true cells and they are rounded oval disc like bodies, right. Size क्या है, two to three micrometers in diameter, बहुत ही छोटे होते हैं ये, टू टू थ्री माइक्रोमीटर सबसे छोटे होते हैं। क्या होते हैं, प्लेटलेट सबसे छोटे होते हैं। उसके बाद कौन होता है, आरबीसीज होते हैं जो कि सेवन टू एट माइक्रोमीटर होता है। और उसके बाद आते हैं हमारे डब्ल्यूबीसी जो कि क्या होते हैं, जो कि होते हैं बारह से बीस माइक्रोमीटर। अभी पढ़ा था कि पीछे नहीं पढ़ा था, ध्यान दे रहे हो ना। So thus they are much smaller than both red blood and white blood corpuscles. Platelets भी कलरलेस होते हैं, ठीक है। फ्लैट, नॉन न्यूक्लिएटेड, क्योंकि ये क्या है, सेल्यूलर फ्रैगमेंट्स है। क्या है, सेल्यूलर फ्रैगमेंट्स है, सिंपली बिट्स ऑफ प्रोटोप्लाज्म, एक सेल मेम्ब्रेन है, कुछ सेल ऑर्गेनेलीज हैं और सिक्रीटरी ग्रैन्यूल्स हैं। नॉन न्यूक्लिएटेड है, मतलब क्या सिमिलैरिटी है आरबीसी में और प्लेटलेट्स में? अगर आपसे पूछा जाता है कि क्या सिमिलैरिटी है तो आप क्या बोलोगे, दोनों ही क्या है, नॉन न्यूक्लिएटेड है, दोनों ने ही अपने न्यूक्लियस की क्या दे दी है, कुर्बानी दे दी है, ठीक है। They have a group of basophilic granules in the center which give the appearance of nucleus, right? अब फॉर्मेशन, मैंने आपको क्या बताया था कि मेगा कैरियोट्स हैं, ये क्या होते हैं, बहुत बड़े बड़े सेल्स होते हैं बोन मैरो के, जो कि क्या बना रहे होते हैं, आरबीसी बना रहे होते हैं। Formation of thrombocytes is called thrombopoiesis, ये अभी हमने पीछे पढ़ा। लाइफ स्पैन क्या है, इसका लाइफ स्पैन है अबाउट अ वीक, एक हफ्ते तक जिंदा रह सकते हैं।
फंक्शन क्या है? जब भी कहीं इंजरी हो रही है तो ब्लड प्लेटलेट्स क्या करते हैं, कुछ केमिकल रिलीज करते हैं। क्या रिलीज करते हैं इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में भी पढ़ेंगे, राइट। प्लेटलेट फैक्टर्स बोलते हैं। क्या होते हैं? प्लेटलेट फैक्टर्स होते हैं। जैसे कि एक का आप अगर एग्जाम्पल लो, जिसमें से एक है थ्रोम्बोप्लास्टिन। क्या नाम है इस केमिकल का? थ्रोम्बोप्लास्टिन नाम है। अब ये क्या करता है? ये ब्लड क्लॉटिंग में काम करता है। किस में काम करता है? ब्लड क्लॉटिंग में काम करता है। So when an injury is called, जब भी इंजरी होती है तो ये जो ब्लड प्लेटलेट्स है ये कुछ केमिकल बनाते हैं। For example thromboplastin, the platelet factors help in clotting of blood. तो इससे क्या होती है? ब्लड की क्लॉटिंग होती है और जो ब्लड लॉस होता है, जो क्या होता है, खून का लॉस होता है, खून की कमी कम होने लगती है धीरे धीरे। पाँच से सात मिनट में क्या होता है, आपका खून का क्लॉट बनने लगता है, जिससे कि खून का बहना रुकना शुरू हो जाता है। लेकिन ये और भी काफ़ी सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो बेटा आज हमने क्या किया, हमने ब्लड के कंपोनेंट्स जो डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स है वो हमने कंप्लीट कर ली है, तो हमारा ब्लड पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसकी और डिटेल में पढ़ेंगे कि कैसे ब्लड कोएगुलेट होता है, ब्लड कोएगुलेशन क्लॉटिंग क्या होती है, कैसे ये प्लेटलेट फैक्टर्स वहाँ पे काम करते हैं, ब्लड ग्रुपिंग क्या होती है, इरेथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस क्या होता है, ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो अ, मिलते हैं हम लोग अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय बाय।